कि जब से लॉकडाउन हुआ है किसी ने कल्पना नहीं करी थी कि इतने लाखों करोड़ों की संख्या में हमारे श्रमिक मजदूर भाई बहन पैदल सड़कों पर निकलेंगे। भूखे हैं, प्यासे हैं, बेरोज़गार हैं। आ, मुझे लगता है कि उनकी मदद करने के लिए पूरे देश को सामने आना चाहिए था। और आज जो आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है वो निंदनीय है। आ, केंद्र सरकार को कोई ठोस नीति बनानी चाहिए थी, राष्ट्रव्यापी नीति, ताकि इस प्रकार की गलतफहमी पैदा ना हो। और आज अगर कांग्रेस पार्टी लोगों की मदद करने के लिए खाद्य सामग्री दे रही है, बसों का इंतजाम करा रही है, तो उसका तो स्वतः स्वागत करना चाहिए हर सरकार को। लेकिन बॉर्डर पर परमिशन ना देना, कमियां निकालना, नेताओं को अरेस्ट कर लेना, दमन की राजनीति अपनाना, ये कहाँ तक उचित है? आज हम लोग अगर श्रमिकों के लिए ट्रेन करा रहे हैं, बसें करा रहे हैं, तो उसमें आपसी साल तालमेल होना चाहिए। राज्य सरकार, केंद्र सरकार चाहें तो बहुत जल्द सभी श्रमिक अपने घर गांव पहुंच सकते हैं। जिन लोगों ने इस देश का निर्माण किया है, बिल्डिंगें बनाई हैं, हाथों से मजदूरी कर कर खून पसीना बहाया है, इस देश को इतना विकसित किया है, उन लोगों के जीवन को अगर हम सेफगार्ड नहीं कर सकते हैं तो अपना धर्म निभा रहे हैं क्या? और मुझे बड़ा खेद है कि UP सरकार बार बार बसों का पहले अलाउ नहीं कर रही है, फिर कहती है इन बसों को आप लखनऊ भेजिए, फिर कहती है बसों का रजिस्ट्रेशन ख़राब है। और हम रोज़ देखते हैं टेलीविज़न में लोग ट्रकों में, कंटेनर्स के अंदर छुप छुप कर आ रहे हैं, उनको परमिशन है क्या? तो ये मानवीयता के आधार पर केंद्र सरकार को और विशेष रूप से UP सरकार को परमिशन देनी चाहिए। और जो हम लोग एज अ पॉलिटिकल पार्टी कर रहे हैं उसमें सब लोगों का सहयोग लेकर कर रहे हैं, तो उसका स्वागत करना चाहिए।
लेकिन आपको नहीं लगता सर, जब इतना टाइम हो गया, सब कह रहे हैं कि उनके साथ एक साथ होकर चलो श्रमिकों, तो UP सरकार इतना अड़ियल रवैया क्यों दिखा रही है? खाली ब्लेम।
अब इसका जवाब तो UP सरकार प्रशासन देगा। बसें बॉर्डर पर खड़ी हैं, लोगों को ले जाना चाहती हैं, तो इस प्रकार की बहानेबाजी कर कर अपना असली चेहरा वो दिखा रहे हैं। अगर सच में वो श्रमिकों के हितैषी होते तो ना सिर्फ कांग्रेस पार्टी लेकिन कोई एन जी ओ है, कोई और पॉलिटिकल पार्टी है, उन लोगों की मदद को स्वीकार करना चाहिए। और इसमें कोई राजनीति नहीं है। हम तो सोनिया गांधी जी ने शुरू में कहा, अगर कोई श्रमिक आना चाहता है और कोई सरकार मदद नहीं कर रही तो कांग्रेस पार्टी उसका किराया देने के लिए तैयार है। इस इसका स्वागत करना चाहिए था। बनस्पत मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं श्रमिकों के आवागमन को लेकर एक बैकफुट पे आई है केंद्र सरकार और उसका खामियाजा अनफॉर्चुनेटली मजदूरों को और श्रमिकों को भुगतना पड़ रहा है।